आलू तो सबका फेवरेट होता है और आलू से ही आज हम पांच अलग-अलग तरह का भरता रेसिपी बनाएंगे जो कि बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट से बनते हैं। कुछ तो बिना प्याज लहसुन वाले हैं, कुछ तड़के वाले हैं। सारे इंग्रेडिएंट्स घर में ही अवेलेबल है, बस बनाने का और यूज़ करने का तरीका अलग है। तो ये रेसिपी ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा channel Su's Food Corner Hindi में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। पांच अलग अलग तरह का बना रहे हैं तो पहला तरीका है इंडियन स्टाइल है ये। तो उसके लिए ना एक बाउल ले ली हूँ मैं, इसमें ना पतला पतला कटा हुआ दो बड़े चम्मच प्याज में डाल दी हूँ और ना सरसों तेल में तीन सूखी मिर्च को मैं इसको अच्छे से थोड़ा भून ली हूँ ताकि ये अच्छे से क्रंची हो जाए। तो बस ये मिर्चें हम इसमें यूज़ करेंगे, डालेंगे इस प्याज में। थोड़े गर्म है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। नमक थोड़ा सा डाल देंगे स्वाद के हिसाब से और ना ज़रा ठंडा हो जाए, एक दो मिनट वेट कीजिएगा, मैं बार-बार बोल रही हूँ। हाथों से इसको अच्छे से मसल लें। जितना अच्छे से ये प्याज, सूखा मिर्च और नमक आप मसलेंगे उतना अच्छा फ्लेवर आएगा इस भरते का। तो बस एक बार इस तरह से मसल लें। अब इसमें हम डालेंगे कुछ अच्छा सा फ्लेवर के लिए कड़वा तेल, वो भी कच्चा वाला कड़वा तेल हम डालेंगे। तो एक बार आप ये मसल लें, उसमें कड़वा तेल डाल दें एक बड़ा चम्मच। डालने के बाद तीन मीडियम साइज़ के मैं यहाँ पे उबले हुए छिले हुए आलू ली हूँ। सारा जो मैं रेसिपी बता रही हूँ ना आलू का, ईच रेसिपी दो पर्सन्स के लिए एनफ है, आप उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए छिले हुए आलू में डाल दी और अब इसमें मैं कुछ कटे हुए हरे धनिया डाल दूँगी दो बड़े चम्मच। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। जो प्याज सूखा मिर्च को हम मसले थे ना, उसका ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। नमक वगैरह टेस्ट कर ले। और दो पर्सन्स के लिए ये एक, अ, रेसिपी है, इतना अमाउंट है, परफेक्ट है। तो पहला टाइप हमारा बनके तैयार है, एकदम सिंपल वाला है। दूसरा टाइप हम बनाएंगे, इसमें ना मैं यहाँ पे उबला हुआ आलू ले ली हूँ तीन और छिला हुआ अच्छे से है, इसको इस तरह से मसल के ले ली हूँ। इस रेसिपी में हम प्याज लहसुन नहीं यूज़ करेंगे, तो उसको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए काला नमक यूज़ करेंगे हम। आधी से एक छोटी चम्मच डाल दें अपने स्वाद के हिसाब से, कुछ कटा हुआ धनिया पत्ता और दो बड़े चम्मच घी में कुछ सूखा मिर्च मैं इस तरह से भून ली हूँ। ध्यान रहे इसमें हमको घी के साथ वो मिर्च इसमें डालना है ताकि अच्छे से उसमें ना वो छन से आवाज़ आए। और कुछ भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल लें, एक दो मिनट वेट कर लें क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। और जब गर्म घी को आप धनिया पत्ता में ऐसे तड़का लगाएंगे ना, प्याज लहसुन तो हम डाल नहीं रहे हैं, उसका अपना ही फ्लेवर उभर के आएगा और सारा फ्लेवर को बैलेंस कर लेगा। मिला लें अच्छे से हाथों से, काला नमक कम ज़्यादा हो तो एडजस्ट कर लें। और बिना प्याज लहसुन का बहुत ही टेस्टी चटपटा आलू का भरता तैयार है। एक बार ट्राई कीजिएगा, ये बहुत आपको पसंद आएगा। तीसरा टाइप मैं शेयर करूंगी, ये वाला टाइप ना काफ़ी चटपटा बनता है, मज़े का बनता है। इस तरह से एक अच्छे से क्रश करने वाला ले ली हूँ। दो कली लहसुन का, एक हरा मिर्च को अच्छे से ना इस तरह से क्रश कर ले, कूच ले, बिल्कुल प्यूरी वगैरह ना यूज़ करें। इसको अच्छे से इस तरह से क्रश कर लेंगे ना, बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है। क्रश किया हुआ कूचा हुआ ही ले लहसुन और हरा मिर्च को इस तरह से इसको ना एक बाउल में डाल दूंगी जिसमें हम आलू भरता बनाएंगे। तीन मीडियम साइज़ के उबले और छिले हुए आलू ले ली हूँ। अब इसमें थोड़ा सा काला नमक भी जाएगा, थोड़ा सा सफ़ेद नमक भी जाएगा। तो पहले आप सफ़ेद नमक थोड़ा डालें और दो या तीन चुटकी काला नमक डालें फ्लेवर बैलेंस करने के लिए, ज़्यादा ना डालें। कटा हुआ हरा धनिया, मस्टर्ड ऑयल या कड़वा तेल एक बड़ा चम्मच और नींबू का जूस आधा छोटी चम्मच। ये जो है ना, ये इस रेसिपी का जान है। मिला लें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। देखिए सिंपल सा है पर गजब का फ्लेवर आता है। चौथा टाइप हम मैं शेयर करूँगी, ये ना ज़रा तड़के वाला है। और दो बड़े चम्मच में यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल या कड़वा तेल ले ली हूँ। जब गर्म हो जाए इसमें हम जीरा का फ़ोरन लगाएंगे। जीरा जब अच्छे से चटक जाए, ध्यान रहे, तब इसमें हम कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे। दो से तीन अपने स्वाद के हिसाब से आप डाल सकते हैं। जब हरा मिर्च अच्छे से चटक जाए तब इसमें कुछ करी पत्ता डाल देंगे। करी पत्ता डालते वक्त फ्लेम मीडियम करें, नहीं तो तुरंत करी पत्ता जल जाएगा, फिर वो फ्लेवर नहीं आता है। छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपका सिंपल रेसिपी भी बहुत अच्छा बनेगा। तो जब करी पत्ता थोड़ा सा चटक जाए इसमें हम डाल देंगे गार्लिक या लहसुन एक छोटी चम्मच, तीन चार कली होगा, चॉप करके डाल दें। तो ज़रा सा भून लेंगे हम लहसुन को, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। फ्लेम मीडियम पे ही है। अभी हम इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को पतला पतला काट के डाल देंगे। ज़रा नमक डाल दें, थोड़ा सा नमक हम बाद में भी डालेंगे, ये बस डाल रहे हैं ताकि प्याज जो है ना जल्दी से नरम हो जाए। इस रेसिपी में कोई हमको प्याज ब्राउन वगैरह नहीं करना है, गोल्डन नहीं करना है, ज़रा सा बस प्याज नरम पड़े उसके बाद इसमें हम दूसरा इंग्रेडिएंट डालेंगे। तो देखिए प्याज नरम पड़ने में लगभग तीन से चार मिनट लगता है, क्योंकि हमको ज़्यादा तो पकाना है नहीं। तुरंत ये थोड़ा नरम पड़ जाएगा, आप देखेंगे थोड़ा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा। जब इस तरह से हो जाए, ये फ्लेम मीडियम पे था, बहुत इंपॉर्टेंट टिप है कि फ्लेम हाई कर लें। अब इसमें हम डालेंगे मीडियम साइज़ का टमाटर दो, ऐसे ही रफली कटा हुआ। अब हाई फ्लेम पे इसको तीन चार मिनट भूनना है। इसलिए हाई फ्लेम पे भूनना है क्योंकि हमको इसको चटनी नहीं बनाना है, प्यूरी नहीं बनाना है। क्या मकसद है ना, आलू के भरते में इसका ना हल्के से मुंह में टेक्सचर आना चाहिए, बहुत अच्छा लगता है। हाई फ्लेम पे तीन से चार मिनट जब हम भून लेंगे, टमाटर जो है अंदर से तो सॉफ्ट हो ही जाएंगे, एकदम सॉफ्ट नहीं, पर उनका जो साइज़ है ना, जो टेक्सचर है वो बना रहेगा। देखिए देखने में अभी भी ये खड़े खड़े लग रहे हैं, पर ये अंदर से गल गए हैं। बिल्कुल हमको ऐसा चाहिए, फ्लेम कम ना करें। और हाई फ्लेम पे तीन चार मिनट भूनने के बाद फ्लेम मीडियम कर लें और फिर इसमें तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए और छिले हुए आलू डाल दें। हम फ्लेम मीडियम पे ही रखें, ज़रा सा भून ले एक दो मिनट, अच्छे से ही मिक्स हो जाए। उसके बाद इसमें हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। नमक अगर कम हो थोड़ा सा नमक और एडजस्ट कर लें, मिला लें और चटपटा सा थोड़ा तड़के वाला बहुत अच्छा फ्लेवर वाला एक अलग टाइप का आलू भरता रेडी है। ये है हमारा फोर्थ टाइप। और लास्ट को हम शेयर करूँगी फिफ्थ टाइप, बहुत ही सिंपल है। एक बाउल में थोड़े से पतले कटे हुए प्याज ले ली हूँ, दो कली लहसुन को छोटा छोटा काट दी हूँ, एक हरा मिर्च ले ली हूँ और थोड़ा सा नमक डाल के ना अच्छे से इस हरा मिर्च को इसमें मसल देंगे। कटा हुआ प्याज और कटा हुआ लहसुन को जब हम मसलेंगे ना उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ज़रा सा हाथों से मसल लें, थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे और इसमें गरम पूरा धुआं निकला हुआ कड़वा तेल एक बड़ा चम्मच ली हूँ। जब धुआं निकलने लगे तब इसको हम इसमें तड़का लगाएंगे। ध्यान रहे कि धुआं निकल रहा हो, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। वेट करें एक दो मिनट, मैं बार बार बोल रही हूँ, जब भी कोई गरम तेल डाले वेट करें। फिर इसमें तीन मीडियम साइज़ के छिले हुए उबले हुए आलू डालेंगे, कुटा हुआ लाल मिर्च आधी छोटी चम्मच हम डाल देंगे और अब इसको हम मिलाएंगे अच्छे से। नमक वगैरह अपने हिसाब से आप टेस्ट कर लें। और ये जो तड़का देते ना हम, बस कड़वा तेल का गजब का फ्लेवर आता है। तो देखा आपने कितना जल्दी हमने बहुत ही सिंपल घर में मिलने वाले सामान से पांच अलग-अलग टाइप के आलू भरता का रेसिपी बना लिया। बस बात है ना, वही Ingredients को अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग तरीके से मैंने यूज़ किया है और सारे आलू के भरते जैसे आप देख पा रहे होंगे सबका अलग-अलग स्वाद था। एक बार ये आप बनाएंगे तब आप जान पाएंगे कितना डिफरेंट फ्लेवर आता है। और एक टिप और बताती हूँ, जो तड़के वाला आलू भरता है ना, जिसमें हम करी पत्ता वगैरह डाले थे, उसको आप चाहें, क्योंकि हम उसको अच्छे से फ्राई किए थे, किसी रैप्स में, सैंडविचेस में भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो एक बार ट्राई कीजिए, करके मुझे बताइए कैसे बना। अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। आज का जो कमेंट है वो है रघुनाथ प्रसाद त्रिपाठी का। वो लिखते हैं, thank you ma'am for classic street style recipe. Thank you so much Raghunath, आपने इतना प्यारा सा कमेंट किया है। इन्होंने स्ट्रीट स्टाइल चाट रेसिपी का आलू मटर चाट जो होता है ना ठेले वाला, उस रेसिपी पे कमेंट किया है। थैंक यू सो मच कि आपने वो रेसिपी देखा, आपको अच्छा लगा और आपने इतना प्यारा सा कमेंट किया। Stay safe and stay connected. और आज का जो रेसिपी है पांच अलग-अलग तरह के बहुत यूनिक फ्लेवर्स वाले, सबको पसंद आने वाला आलू भरता, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। एक बार आप ट्राई कीजिएगा। Su's Food Corner Hindi को आप इंस्टाग्राम और फेसबुक को भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरा पेज को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.